हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आप सभी के लिए आ रही है कि बिहार के बीएड कॉलेजों में एडमिशन से संबंधित नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा एक नई रूल जो है जारी की गई है काउंसलिंग और एडमिशन से संबंधित। दोस्तों, देख सकते हैं कि रूल्स फॉर सीट अलॉटमेंट, तो सीट अलॉटमेंट के लिए नया रूल आप लोगों के लिए बनाकर बताया गया है, जो नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी जो है अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर डाली है। आप लोग दोस्तों देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें आपको मैं बता दूं कि जितने भी कैंडिडेट जिनका कॉलेज अलॉटमेंट हो गया है उन सभी अभ्यर्थियों का कल जो है फाइनल लिस्ट जो है जारी किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप सभी को काउंसलिंग में जाने से पहले आप सभी को 2000 रुपये फ़ी पे करने पड़ेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो लोग काउंसलिंग में जाएंगे उन्हें 2000 रुपये फ़ी पेमेंट करेंगे, वही अभ्यर्थी जो है काउंसलिंग में जा पाएंगे। जब आप काउंसलिंग में जाएंगे तो 2000 जो आप फ़ी पेमेंट करेंगे उसका आप स्लिप लेकर दोस्तों जाना पड़ेगा। दोस्तों उसका प्रूफ जो है आपको काउंसलिंग सेंटर पर आपको लेकर जाना पड़ेगा। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं। और ये जो फ़ी होगा आपका सीट एक्सेप्टेंस फ़ी के नाम से जाना जाएगा। ये 2000 रुपये जो आपसे ली जा रही है वो सीट एक्सेप्टेंस फ़ी, यानी कि आप जो है उस सीट पर काउंसलिंग कराने के लिए तैयार हैं, इसलिए आपसे 2000 रुपये ली जा रही है। और ये 2000 रुपये जो है सभी कैटेगरी के कैंडिडेट को देना है, जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, डब्ल्यूबीसी हो, बीसी हो, किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हो, सभी को 2000 रुपये पे करना पड़ेगा सीट एक्सेप्टेंस फ़ी के रूप में। और ये जो फ़ी पेमेंट करना है आपको ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करना है। दोस्तों ये जो पीडीएफ मैं आपको दिखा रहा हूँ नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर डाल दिया गया है, आप सभी देख सकते हैं। साथ में दोस्तों आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दीजिए। दोस्तों जब आप फ़ी पेमेंट कर देंगे तो उस फ़ी पेमेंट का आप प्रूफ लेकर जाएंगे, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी का जो प्रूफ है उसे आपको लेकर जाना होगा। और काउंसलिंग के समय आपको 2000 पेमेंट किया हुआ स्लिप जो है आपको दिखाना पड़ेगा। दोस्तों ये है अपडेट। दोस्तों इसमें बहुत सारी अपडेट दी गई है, मैं बारी बारी से आपको आने वाला हूं। तो दोस्तों आप अगर ये दो हज़ार रुपये फ़ी पेमेंट नहीं करते हैं तो आप सभी का सीट अलॉटमेंट जो है कैंसिल कर दिया जाएगा और आप सभी का काउंसलिंग नहीं होगा। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप दो हज़ार रुपये फ़ी पेमेंट करते हैं तो आप जो है फर्दर राउंड यानी कि सेकंड, थर्ड और फोर्थ काउंसलिंग में भी आप जा पाएंगे। बिल्कुल दोस्तों, आप सही सुन पा रहे हैं कि वैसे स्टूडेंट जो दो हज़ार रुपये फ़ी पेमेंट करेंगे, फर्स्ट काउंसलिंग में जाएंगे और उनका इच्छा हुआ कि नहीं मैं थर्ड में जाऊं, फोर्थ में भी जाऊं और सेकंड में भी काउंसलिंग में जाऊं, तो दोस्तों आप सभी जा सकते हैं। सिर्फ आपको दो हज़ार रुपये फ़ी पेमेंट करने होंगे। जब दोस्तों आप लोग वहाँ पर जाएंगे काउंसलिंग कराने के लिए तो आपको फाइनल कन्फर्मेशन के लिए यानी कि सीट अलॉटमेंट फाइनल कन्फर्मेशन के लिए आपको हज़ार रुपये अलग से आपको पे करना पड़ेगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक हज़ार रुपये अलग से और पे करना पड़ेगा दो हज़ार रुपये के बाद। आपको वहां पर सीट कंफर्मेशन कराने का फ़ी आपको एक हज़ार रुपये पे करना है पर कैंडिडेट, जिस कैटेगरी से आप संबंधित हो आपको फ़ी जो है पेमेंट करना है एक हज़ार रुपये, तब जाकर आपका फाइनल सीट कंफर्मेशन मतलब कि होगा। आप सभी को एक कंफर्मेशन लेटर दे दिया जाएगा कि आप जो हैं एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, आगे वाले वीडियो में आगे की अपडेट आप लोगों को मिलती रहेगी। तो दोस्तों पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।